असलाम अलेकूम, फूट कोर्ट में खुशाम दीद, आज हम बनाएंगे इंस्टन चिकन पलाउ, यह रेसिपी उन लोगों के लिए बहुत सब दस है, जो वर्किंग लेडीज हैं, या बाज वकात घर में अचानक महवान आ जाते हैं, और हमें इस्पेशल कुछ पकाना और टाइम हमारे पास काम होता है, तो मैं आपको एक ऐसा मसाला बनाना से खाऊंगी कि इस पलाव में बिलकुल यखनी जैसा जायका आएगा और हमें यखनी बनानी की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, तो आईए शुरू करते हैं, पलाव बनाने के लिए मैंने यहां लिया ह अखर आप शुरू गाते हैं, आपके पास बड़े हो तो आप दो लिए जैगा इसमें लिया है मैंने 1 टी स्पून काला जीरा, 2 चुटी स्टिक्स दार्चीनी, 6 साथ हैं रिल यह रिलाईची, 1 टी स्पून लिए है मैंने साबुत कालिमिच, 1 टी स्पून लिए हैं यह और एक किलो राइस में पूरा 250 ml ऑईल या घी जाता है तो मैंने इसे मेजरिंग कप से मेजर किया है आप भी इसका फिर मेजरिंग कप से ही ले ले जाएगा ये बिलकु परफेक्ट चावल के अंदर ये घी का और आयल का तनासुब रहता है अच्छा एक किलो राइस है तो मै अपस या ग्लास से नापने के बजाए किसी भी एक बाउल से आप लिया करें उससे पानी की मेजर्मेंट बिलकु परफेक्ट रहती है ये एक बाउल मैंने चावल का लिया है मैं इसको आदा घंटा भीगूंगी तो दो बाउल पानी के डालूंगी और अगर इसको आदे ग बाउल मैंने जावतरी लिया है और इतना चोटा टुकड़ा लिया है जाइफल का इन सारी चीजों को हमने बारीक पॉडर बना लेना है दर्दरा जरा सा नी होना चाहिए बिलकुल बारीक पॉडर हमने इसको पीस लेना है प्लाउम साली की जो चीजे मैंने आपको निकाल के नहीं रखना इसको किसी चीज बे ढखके रखना या तो इसी में ही छोड़े और जितनी चीज मैंने बताई है बस उतना ही लेना है वनना इसमें जो शाने का टेस्ट रहने लगता है ये बढ़ा दिया तो सबसे पहले हम एक पैन में ये एक कप घी डालेंगे और ये जो मीडियम प्यास लियाता है इसे गोल्डन फ्राय करके बाहर निकाल लेंगे अच्छा इसकी डिटेल वीडियो में बना चुकी हूँ और इसका लिंक डिस्क्रिप्शिन में मौझूद है तो वो सारी टिप्स और ट्रिक्स आप महां से देख लेना है प्यास हमारा गोल्डन फ्राय हो गया है और अब हम इसे निकाल लेते है थोड़ा सा राय भी जाए तो खेर है मगर जादा ना छोड़िएगा फिर कलर खराब होता है अच्छा अब हम इसमें डालेंगे ये हरी मिच्चे इतन अब बेंगे जोड़ने चाला क्याद ना भी काज़ा बर बटी रभी सबस्था जोड़िए नमक दालेंगे हज़ी जाय काप नमक दालेंगे हज़ी जाएका अब हम इसे ढपके बोछ गले तक पकाएंगे तिकन को मैंने मीरियम हीत के उपर ढ़कन ढ़कके 25 मिनट तक पकाया है और गोछ इसका गल जया है अब मैंसे डालूंगे यह केवड़ा वाटर वेजो मसाला हमने पीछ के रखाता पुलाओं का ये डालेंगे बखाना है यह पिए सबस्टाइब यह नहीं पता है यह पुछार लिए यह को पानी नाख के रखा ता दो रखागी है बगोने को ढग देंगे के पानी में अच्छी तरह से उपाल आ जाए पानी में अच्छी तरह से उपाल आ गया है और अब हम इसके अंदर ये भीगे वे चामल डाल देंगे चामलो को मैंने अच्छी तरह से दो के आदा घंटा नीम गरम पानी में भीगोया था अभी इसको नहीं चलाएंगे अभी ज़रा इसको पकने देते हैं फ्लेम इसका हाई है और हाई फ्लेम पर ही हम इसे पकाएंगे चामलो को ढखके पकाते विए एक दू मिनिट हो गए है अ अब हम इसे एक मिक्स देते हैं इस वक्त आब इसका नमक चैट कर लें पानी का नमक इसमें थोड़ा सा खुलता होना चाहिए तो फिर ये बिल्कु परफेक्ट बैठेगा फुड़ी देर और ढखके पकाएंगे उसके बाद फिर हम इसे दम लगाएंगे पानी रेके इसका पुष्पोने लगाए थोड़ा सा पानी इसका रह गया है नमक इसका चैट कर लिए नमक इसका पॉर्पेक्ट है यह जो प्यास मैंने तल के रखा था यह देखें कितना क्रिस्पी तला है यह मैं इसके उपर डालूंगे अलकाल सा इसमे पानी है और मैं इसको दम दे दूँगे यह भी से 10 मिनिट हम इसको दम वली हाग पर पकाएंगे 10 मिनिट बाद इसका चूछा कर देंगे और पांच मिनिट बाद इसको फिर हम प्रीन प्लेट में निकालेंगे दस मिनिट मेरे चाबलो को दम दिया था और पांच मिनिट इसे इसी की स्केम में छोड़ दिया था और अब हम इसे चेक कर लें बिल्कुल इसकी खुच्बू वैसी ही है जैसी यखनी पुलावती होती है अपना बहतरीन और खिले खिले से यह तरह से करें जोश भी कितनी अच्छी तरह से करें चिकन इंस्टन यखनी पुलाव हमारा तैयार है एंड बिलीव में कि इसके अंदर से बिल्कुल यखनी पुलाव जैसे खुच्बू आरी है उमीद है अच्छी रेसेपी आप लोगों को पसंद आई होगी अगली वीडियो तक के लिए अजाज़त दें अल्लाहावास